स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा दस का Quiz abhyaas, जो कि week 48 का है और चार जून का है। इसके अलावा अन्य विषयों की भी आई है आपकी हिंदी और इंग्लिश की, वह भी हमारे चैनल पर उपलब्ध मिलेगी। तो आपको पूरा देखना है वीडियो को और सारे क्वेश्चन सही करने हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। और साथ ही हमने हमारा टेलीग्राम चैनल भी बना रखा है, अगर आप नहीं ज्वाइन किया जरूर देखें, क्योंकि काफ़ी सारे वीडियो जो यहाँ पर पब्लिश नहीं कर सकते हैं, यहाँ पे प्रतिबंध रहता है, उनको वहाँ पब्लिश किया जाता है ताकि आप उनको देख सकें और पूरे से पूरे नंबर ला सकें। देखिए, सत्य असत्य बताना है। परिमेय संख्या सात बटे दो, तीन बटे एक और चार बटे एक के बीच में स्थिति स्थित है, बिल्कुल सत्य है। यदि परिमेय संख्या ए बटे छत्तीस परिमेय संख्या एक बटे नौ और एक बटे चार के बीच में है तो ए का सबसे बड़ा मान क्या हो जाएगा? आठ हो जाएगा। अगला देखिए, इनमें से परिमेय संख्या तीन बटे आठ और पाँच बटे छः के बीच में स्थित है तो सत्रह बटे चौबीस उत्तर आएगा। अगला देखिए, संख्या रेखा दे रखी है जिसमें डी बिंदु दो को दर्शाता है तो माइनस का तीन बट्टे दो कितना हो गया? माइनस का एक पॉइंट पाँच हो गया तीन बट्टे दो। तो ये कहाँ पर स्थित है? देखिए ए पर स्थित है, ए उत्तर हो जाएगा। अगला है बिंदु हमें दे रखा है माइनस जीरो पॉइंट चार, परिमेय संख्या को हमें रूप में व्यक्त करना है तो पॉइंट हटाएंगे तो चार बट्टे दस हो जाएगा स्टूडेंट्स, दो से काटिए माइनस का दो बट्टे पाँच उत्तर हो जाएगा बी। अगला देखिए, निम्नलिखित में कथन सत्य नहीं है। दूसरा हो जाएगा परिमेय संख्या में पूर्णांक और दशमलव संख्या शामिल नहीं होती हैं, जबकि शामिल होती हैं। इनमें से माइनस अट्ठाईस और बटे माइनस आठ का बराबर क्या हो जाएगा? चार से कट रहे हैं दोनों तो सात बट्टे दो उत्तर हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। अगला देखिए, कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा जोड़ा माइनस एक बट्टे पाँच और एक बट्टे तीन के बीच में स्थित है? ऑप्शन नंबर दो सही होगा स्टूडेंट्स। अगला देखिए, कुछ परिमेय संख्याएं जिसके बीच में स्थित है, वह देखकर दे रखा है कौन सा विकल्प सत्य होगा। पहला विकल्प सत्य होगा स्टूडेंट्स, तो पहला उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, दो अनुपात पाँच को परिमेय संख्या के रूप में कैसे लिख सकते हैं? दो बट्टे पाँच, सिंपल बट्टे सही में लिख दीजिए अनुपात को, वह परिमेय संख्या के रूप में व्यक्त करता है। इनमें से कौन सी परिमेय संख्या 125 मीटर को किलोमीटर में व्यक्त करती है? एक बट्टे आठ उत्तर हो जाएगा, एक सौ पच्चीस बट्टे सौ करेंगे आप तो आपको पता लग जाएगा। देखिए अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा माइनस छः के परिमेय के रूप में बताता है? माइनस छः बट्टे एक उत्तर हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा गणित का आज का Quiz abhyaas. इसी प्रकार अन्य विषयों को देखने के लिए जुड़े चैनल से। धन्यवाद।